हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएँगे मटर, कच्ची मटर का ऐसा टेस्टी नाश्ता जो आज से पहले नहीं खाया होगा और ना बनाया होगा। बनाने में इतना आसान कि आप इसे पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। फटाफट जब भी कोई नाश्ता नहीं दिखे तो आप इस नाश्ते को बनाकर तैयार करें। और मटर अब मार्केट में खूब अच्छी आ रही है और सस्ती भी आ रही है तो हमें इसे ही नाश्ता बनाना चाहिए। और जो नाश्ता रोज़ रोज़ हम खा सके, आज वो ही नाश्ता मैंने बनाकर तैयार करा है। उसके लिए मैंने ये एक कप मटर ले ली है और इसके मैंने दाने निकाल लिए। यहाँ पर ले लिया है मैंने मिक्सी का जार और अब इस मिक्सी जार में हम इसे डाल देंगे। अब यहाँ पर एक इंच ले लिया है अदरक का टुकड़ा और एक तिहाई कप ले लिया है मैंने दही, फ्रेश दही चाहिए आपके लिए। अब इसे डालकर और हम इसको दरदरा पीस लेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे और ज़्यादा मोटा भी नहीं रखेंगे। अब यहाँ पर मैंने बर्तन ले लिया है और मटर मैंने पीस कर कर लिए तैयार। अब इस बर्तन में हम इस मटर को पलट लेंगे, सारी मटर को निकाल लेंगे और इस तरह मैंने निकाल कर ये कर लिया तैयार। अब हम अगली तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर दो मैंने आलू ले लिए हैं। आलू ये मेरे नए वाले हैं, आपके पास अगर नए पुराने हैं तो वो भी ले सकते हैं। अब इस तरह मैंने छील कर और इसमें पानी डाल लिया है। अब इस तरह मैंने एक घिया कस ले लिया है और मैंने पतले वाले होल्स से इसे घिया कस करेंगे, जिससे इसके पतले पतले लच्छे बन जाएँ। और इस तरह मैंने घिया कस करे हैं। देखो इतने पतले आपको भी रखने हैं, ज़्यादा मोटे लच्छे नहीं बनाने। अब इसी तरह मैं सारे घिया कस को कर लूँगी दोनों आलू को। आप अगर ज़्यादा नाश्ता बना रहे हैं तो आलू आप तीन भी ले सकते हैं। नाश्ता आप ज़्यादा ही बनाएं, क्यों ये नाश्ता आपको कम पड़ने वाला है। इतना टेस्टी होता है कि आप इसे बार-बार बनाकर तैयार करो। इस तरह लच्छे भी तैयार हैं। अब हम इन्हें तीन चार बार धो लेंगे क्योंकि आलू में बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है। तो इस तरह मैंने आलू धोकर कर लिए हैं तैयार और इधर जो हमने मटर अपनी पीस कर रखी है उसे देख लेते हैं। अब जो आलू हमने घिया कस करा वो इसे धोकर और निचोड़ कर इसमें डाल देंगे। आलू को खूब अच्छी तरह निचोड़ लें। और यहाँ पर मैंने दो चम्मच ले ली है सूजी। सूजी की जगह आप चावल का आटा भी ले सकते हैं। आज एकादशी थी तो मैंने इसलिए चावल का आटा यूज नहीं करा है, उसके बदले मैंने सूजी कर ली है। सूजी से भी बहुत ही क्रंची बनकर तैयार होगा और चावल के आटे से भी। अब यहाँ पर दो मैंने हरी मिर्च ली हैं जो छोटी छोटी काट ली हैं। दो लिए मैंने सूखी हुई लाल मिर्च, इसे भी मैंने काट कर लिया है। इसे नाश्ता खाने में भी टेस्टी लगेगा और देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। यहाँ पर मैंने धनिया ले लिया है, फ्रेश धनिया भी खूब आ रहा है तो हम इसमें खूब धनिया डाला है। नमक टेस्ट अनुसार डाल लेंगे और आधा चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच डालेंगे जीरा। मिर्च आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट अनुसार। अब आधा चम्मच मैंने चाट मसाला डाल लिया है, आधा चम्मच गरम मसाला डाल लिया है और अब इसमें हम डालेंगे बेसन। मैंने अभी आधा कप बेसन लिया है, देखते हैं कितना लगेगा। अब इसे हम अच्छी तरह मिला लेंगे। मैंने कम मसालों में और कम सामान में ही बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाकर तैयार करा है। अगर आप इसे बनाओगे तो आप बार बार नाश्ते को बनाकर तैयार करोगे। बहुत ही पसंद आने वाला है आपको आज का नाश्ता। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप बनाएँ और बार बार नहीं बनाएँ। अब इसमें दो चम्मच बेसन और डाल लिया है और इसमें मैंने थोड़ा सा मिक्सी में जो लगा था वो भी पानी डालकर डाल दिया है। अब इस तरह ये डो तैयार हो गया है। डो को आपको ज़्यादा पतला नहीं करना है। अब इसमें जो थोड़ा सा पानी बचा था वो भी मैंने डाल दिया कि सूजी फूलेगी तो हमारी परफेक्ट हो जाएगी। अब इसे हम 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं रेस्ट पर। 10 मिनट बाद हम फिर चेक कर लेते हैं। सूजी ने हमारी ने पानी बहुत जो था वो एब्जॉर्ब कर लिया है और जैसा बैटर हमें चाहिए उस तरह का ये बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे खूब अच्छी तरह मिलाएँगे। इससे हमारा नाश्ता बहुत ही फ्लफी और एकदम फूला फूला बने। तो इस तरह इसे हमने फेंट कर कर लिया है तैयार। अब इसमें दो चुटकी हम डालेंगे बेकिंग पाउडर और इसे भी हम खूब अच्छी तरह मिलाएँगे जिससे हमारा नाश्ता अंदर तक सिक कर और तैयार हो जाए। इसे खूब अच्छी तरह फेंट ले जिससे ये देखने में हल्का लगे। अब इस तरह डो हमारा तैयार है और अब हम चलते हैं गैस की तरफ़। यहाँ पर ऑयल मैंने खूब अच्छा गर्म करके और गैस को कर दिया है बंद और तेल हल्का सा गुनगुना है। तो अब इसमें हम जितने जितने बड़े आपको पकौड़े बनाने हैं उस तरह के इसमें तोड़े लें। और मैं खूब बड़े बड़े पकौड़े बनाकर तैयार करूँगी। एक की जगह, दो की जगह एक ही बनाकर तैयार करूँगी। और इस तरह मैंने पकौड़े तोड़ दिए हैं गोल गोल। अब इसे हम नीचे से ब्राउन होने तक इसका इंतज़ार करेंगे। गैस मैंने अब कर दी है चालू। अब ये नीचे से ब्राउन हो गए। अब हम इन्हें हटा लेते हैं। कहीं ये आपस में चिपटे नहीं हैं, बिल्कुल नहीं चिपटे हैं, बहुत अलग अलग इस तरह ये तैयार है। अब हम इन्हें पलट देंगे। आप देख पा रहे बहुत ही प्यारा कलर आया है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है और बहुत ही अच्छा नाश्ता बनकर तैयार होगा। आप
इस नाश्ते को ऐसे ही खा सकते हैं। इसे में आपको चटनी की भी ज़रूरत नहीं है, ना किसी सॉस की। इसी तरह नाश्ता मैं सारा सेक कर तैयार करूँगी। अब ये नीचे से सिक गया है। अब इसे हम अलट पलट कर दो मिनट सेकेंगे, जिससे ये अंदर तक अच्छी तरह सिक जाए। इस तरह आप देख पा रहे हो बहुत ही अच्छी तरह ये सिक गया है और इससे ज़्यादा हम ब्राउन नहीं करेंगे, नहीं तो ये ऊपर से कड़वे हो जाएँगे। और तो इस तरह ये सिक कर तैयार है। अब हम इसे निकाल लेते हैं।
आपको इसको लो टू मीडियम गैस पर ही सेकना है, हाई गैस पर नहीं सेकना है, नहीं तो ये अंदर तक नहीं सेक पाएँगे और जल जाएँगे। अब इस तरह देख पा रहे हैं आप कितनी अच्छी तरह सिक कर तैयार है और इसी तरह मैं सारे सेक कर कर लेती हूँ तैयार। यहाँ पर मैंने सारा नाश्ता सेक कर तैयार कर लिया है। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपका नाश्ता कैसा बना और खाने में कितना टेस्टी था। अब इस तरह आप देख पा रहे हो बहुत ही अच्छी तरह ये सिक गया है, बहुत ही देखो फिल्फी है। अगर मैं तोड़ रही हूँ तो ये फिर से टूट रहा है। तो इस तरह तैयार है। चलो चलते हैं और नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।